बस करी पत्ते के लिए हुआ था झगड़ा, जिसके लिए अपनी पत्नी को घर से निकाल दिए थे मायके से लाने के लिए। हेलो गाइस, welcome back, मेरे चैनल में स्वागत है। हम आज Tirchhanur की Padmavati Temple आए हैं। ये जो Padmabati है भगवान srinibasa की द्वितीय पत्नी है। जब srinibasa ने raja चोल को श्राप दिए थे कि तुम तुम्हारे जो बाकी की ज़िंदगी है एक राक्षस के रूप में फेमस हो गए, उसके लिए वो बहुत दुखी हो गए थे ये बात सुन के, और भगवान से वो क्षमा प्रार्थना किए थे। उसके बाद भगवान का गुस्सा जो ठंडा हो गया था, वो बोले अगले जन्म में तुम राजा आकाशराजन के रूप में विद्यमान हो गए और तुम्हारी बेटी Padmabati से हम विवाह करेंगे। कुछ काल के बाद वो पुनर्जन्म उनको मिला और वो raja चोल जो थे राजा आकाशराजन के रूप में विद्यमान हुए और चंद्रिका से शादी की। उनके पास सब कुछ था, लेकिन एक संतान का खुशी उनके पास नहीं था, उनको कोई संतान नहीं थी। इसके लिए वो बहुत दुखी थे और शुक्राचार्य से वो सलाह मशवरा करने के बाद एक यज्ञ का आयोजन किए। यज्ञ ने खुश होके उनको बोले, आप अगर जाके भूमि में शस्य उगाएंगे तो आपको संतान प्राप्ति का सुख मिल जाएगा। उसके बाद वो ऐसे किए, उनको एक कमल के फूल के ऊपर एक सुंदर सी बच्ची मिली और उसको लाके वो रखे और उसके नाम दिए Padmabati. Padmabati जब बड़ी हो गई, एक दिन बागीचे में उनके सखी के साथ घूम रही थी। अचानक से एक हाथी आ गई, आके इधर उधर तोड़फोड़ करने लगी, सबको मारने लगी। इसी टाइम में भगवान srinibasa ने अंदर आके हाथी के साथ वो युद्ध किए और उसको परास्त करने के बाद Padmabati का जान बचाए। इसके लिए Padmabati बहुत खुश हो गए और उनसे प्रेम करने लगे और उनसे शादी करने के लिए जीत पकड़ने लगे। ये सुन के उनके पापा, उनके जो पिताजी थे वो राजी नहीं हो रहे थे, क्योंकि laxmi उनको छोड़ के चली गई थी srinibasa को, तब वो फुल कंगाल हो चुके थे, उनके पास कुछ नहीं था, इसके लिए वो राजी नहीं हो रहे थे। उसके बाद srinibasa ने कुबेर से पैसा इंटरेस्ट को लाए थे शादी करने के लिए। उसके बाद शादी हो गई। शादी करने के बाद वो राजा की बेटी थी Padmabati, उनको दुनिया के सारे चीज़ वो राजा ने दिए थे, लेकिन जो एक छोटी सी चीज़ नहीं दिए थे वो थी करी पत्ते। इसके लिए भगवान srinibasa ने Padmabati को बोले जाके मायके से लेके आओ। ये छोटी सी बात के लिए उनको जब घर से निकाल दिए वो बहुत रोने लगे और उनको श्राप देने लगे। आज के बाद फूल Tirumaala में कहीं पे भी ये जो करी पत्ते का पेड़ नहीं मिलेगा, तब से आज तक नहीं मिल रहा है। लोग 22 किलोमीटर नीचे आते हैं वो पत्ते लेने के लिए। उसके बाद वो रो रो के नीचे आ गई थी। इधर Tirchhanur में वो विश्वकर्मा के बोला कि एक मंदिर बनाए, तब से इधर रह रहे। मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने की वजह से मैं मंदिर का फुल वीडियो नहीं बना पाई, उसके लिए मैं माफ़ी चाहती हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छे लगे प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। रखती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।